मेरा नाम सुनीता वर्मा है। मैं नैनीताल में रहती हूँ। मेरे पति एक कंपनी में जॉब करते हैं और मैं घर काम करती हूँ। मैं भगवान mahadev की सच्चे मन से आराधना करती हूँ। मैं रोज सुबह पाँच बजे mahadev की पूजा पाठ करके ही सुबह घर के काम की शुरुआत करती हूँ। मैंने कभी भगवान से कुछ नहीं मांगा, बस उनकी पूरी मनोकामना से उनकी पूजा करती हूँ। लेकिन दोस्तों, मेरे साथ एक घटना घटी। आज मैं आपको घटना बताने वाली हूँ। मेरा एक तीन साल का बच्चा है और हमारी खुशहाल फैमिली है, लेकिन किसकी बुरी नज़र लगी मालूम नहीं। एक दिन मेरा बच्चा आंगन में साइकिल खेल रहा था। खेलते खेलते हाईवे पर चला गया। मैं घर के कामों में व्यस्त थी, मुझे पता ही नहीं कि मेरा बेटा हाईवे पर खेल रहा है। आपको तो मालूम है हाईवे पर गाड़ी या कितनी तेज भागती है। थोड़ी देर बाद हाईवे पर लोगों की भीड़ जमा होने लगी। क्या हुआ था कुछ पता नहीं चल रहा था। फिर एक एम्बुलेंस आई और बहुत तेजी से चली गई। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। इतने में मैं अपने बच्चे को देखने के लिए बाहर गई तो देखा मेरा बेटा कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। मैं डर के मारे उसे इधर उधर ढूंढ रही थी, वो कहीं नजर नहीं आ रहा था। तभी मैंने अपने पति को कॉल करके बुला लिया और हम ढूंढ रहे थे। ढूंढते ढूंढ हाईवे पर चले गए। तब पता चला कि वहां पर मेरे बेटे की साइकिल टूटी हुई मिली। वहां पर पूछताछ से पता चला किसी ने मेरे बेटे को गाड़ी से टक्कर मारी। मेरी तो जान ही निकल गई और मैं बेहोश हो गई। कैसे वैसे करके हम हॉस्पिटल पहुंच गए। वहां पता चला मेरे बेटे का बहुत खून बह गया है और उसे खून की सख्त ज़रूरत है। हम खून के लिए बहुत ट्राई किया, लेकिन खून नहीं मिल पा रहा था। डॉक्टर ने भी बच्चे की बचने की कोई गारंटी नहीं दी। तभी हम पति पत्नी भगवान mahadev को पूरे श्रद्धा से गुहार लगाने लगे कि हे mahadev, हमारे बच्चे की जान बचाइए। उस दिन पूरी रात हम दोनों सो नहीं सके। रात भर हॉस्पिटल में बैठे रहे। करीब रात के दो बजे थे। हमने देखा कि हमारा बेटा जिस बेड पर था वहां पर एक हल्की सी नीली रोशनी चमक रही थी, लेकिन कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। हमने भी ज्यादा ध्यान नहीं दिया और सुबह का इंतजार कर रहे थे कि कहीं से तो खून का इंतजाम हो जाए और बच्चे की जान खतरे से बाहर निकल आए। सुबह जब डॉक्टर आए और बेटे की जांच करने लगे तो डॉक्टर भी हैरान हो गए और नर्स से बोलने लगे कि खून की मात्रा कैसे बढ़ गई, क्या तुमने रात को खून की बोतल चढ़ाई क्या? तो नर्स भी परेशान हो गई कि हमने तो कुछ नहीं किया, फिर खून की मात्रा कैसे बढ़ी। जब हमें पता चला तब हमें रात की बात याद आई और हम समझ गए कि ये तो mahadev की लीला है जो आज हमारे बच्चे की जान बचाई। दोस्तों, mahadev अपने भक्तों पर कोई भी संकट नहीं आने देते। अगर आपको मेरे साथ घटी घटना सच्ची लगे तो कमेंट हर हर mahadev जरूर लिखे। धन्यवाद।